सभी को नमस्कार, मैं डॉक्टर कैलाश लेकर के आया हूँ आज Nagraj सेट टेन का DETAILED REVIEW. जी हाँ, Nagraj set ten latest set है RAJ COMICS BY MANOJ GUPTA ji की तरफ से, और इसमें शामिल किए गए Comics रैंडम है एक्चुअली। जो भी Nagraj सेट फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन ये जो भी आए हैं ये सिक्वेंशियल ऑर्डर में नहीं है, ये रैंडम है। लेकिन ये है कि सारे सेट अगर हम एक साथ कंबाइन करेंगे तो पूरा सीक्वेंस बन जाएगा। तो इसमें रैंडम Comics हैं, कोई नाइनटीन नाइन्टी सेवन का Comics है, कोई टू थाउजेंड फोर का Comics है, कोई टू थाउजेंड टू का Comics है, तो रैंडमली सिलेक्टेड Comics हैं। इन सब में मेरा फेवरेट है ICHCHHADHARI, और ये इस पूरे सेट में जो नाइन Comics का सेट है उसमें आ, सबसे पुराना Comics है, मतलब नाइनटीन नाइन्टी सेवन का। जो फर्स्ट अगर हम सिक्वेंशियल ऑर्डर में लें, ICHCHHADHARI Comics निकल के आता है। नाइनटीन नाइन्टी सेवन का फर्स्ट Comics है Nagraj का। नाइनटीन नाइन्टी फाइव सिक्स से Anupam Sinha जी ने अपने हाथ में लिया था Nagraj को, और खजाना सीरीज़ से एक अलग ट्विस्ट दे दिया था Nagraj की लाइफ को। तो उसके बाद में जो सोलो Comics का एक दौर आया था Anupam Sinha जी के द्वारा, उस सीरीज़ में ये सेकंड थर्ड Comics आता है। क्राइम किंग को अगर हम फर्स्ट माने तो विषकन्या को सेकंड, और फिर ये थर्ड था ICHCHHADHARI. बहुत ही शानदार कवर आर्ट था और बैकग्राउंड बिल्कुल वाइट, तो ये उभर के आता है आर्ट, फ्लैट कलरिंग। इसका एक रिप्रिंट पहले भी आया था। इस पूरे सेट के अनबॉक्सिंग में मैं कुछ बातें बता चुका हूँ पहले कि ICHCHHADHARI KENCHULI जो भी रखी हुई है सामने Comics, इन सब के रिप्रिंट आए थे अभी दो हज़ार अठारह के आसपास में, लेकिन उनमें थोड़ा सा कवर विद इफेक्ट्स था। ये बिल्कुल ओरिजिनल कवर रखा गया, मतलब इसको पूरा वैसा ही स्वरूप दिया गया जैसा ओरिजिनली आया था। तो ICHCHHADHARI को फर्स्ट टाइम मैंने देखा है इस फॉर्मेट में, बहुत शानदार Comics. स्टोरी लाइन की अगर बात करें, सिंगल शॉर्ट स्टोरी है। और इस ICHCHHADHARI Comics से पहले जब खजाना सीरीज में Anupam Sinha जी काम कर रहे थे तो उसका जो थर्ड पार्ट था जहर, वहाँ पर खजाना मेंशन किया था, या सॉरी सेकंड पार्ट था Nagraj का अंत, सॉरी, वहाँ पर Anupam Sinha जी ने मेंशन किया था कि Nagraj अपनी ICHCHHADHARI शक्ति का प्रयोग नहीं करता क्योंकि उसके लिए उसने कोई कसम खा रखी है। तो इसमें उस चीज़ को एक्सप्लोर किया गया है, इसमें वो स्टोरी शेयर करी गई है कि आखिर ऐसा क्या हुआ था और ऐसी क्यों कसम खा रखी थी और क्या कसम थी वो, तो वो इसमें शेयर किया गया है। तो बहुत खूबसूरत स्टोरी बनाई है Anupam Sinha जी ने। और शुरुआत की है, देखो अलग अलग शक्ति को नाम बताए हैं, सर्प सेना, सर्प रसी, विश्वंकार, विषदंश, दीवार पर चढ़ सकने की शक्ति, हजारों नागों की शारीरिक शक्ति, सम्मोहन शक्ति और ICHCHHADHARI शक्ति। इनमें से ICHCHHADHARI टाइटल से ये Comics आ चुका है। सम्मोहन टाइटल से भी हम नाइनटीन नाइन्टी नाइन में हम देख चुके हैं Comics. विष फुंकार, फुंकार नाम से भी Comics आ चुका है टू थाउजेंड सिक्स के आसपास में, नागायन से जस्ट पहले। तो इन सब शक्तियों पे आधारित Comics आ चुकी हैं। ICHCHHADHARI बहुत शानदार Comics है। इसमें Nagraj भारती को इंटरव्यू देता है स्टूडियो में, और यहाँ पर एक नया विलन आता है सी थ्रू, बहुत शानदार विलन है ये। एक्चुअली एक साइंटिस्ट होता है जो चीज़ों को ट्रांसपोर्ट या टेलीपोर्ट करने पर एक्सपेरिमेंट कर रहा होता है तो उसका प्रयास ये होता है कि वो जीवित वस्तुओं पर कुछ एक्सपेरिमेंट करे। तो ऐसा एक्सपेरिमेंट करते करते मानव पर एक्सपेरिमेंट करने की जल्दबाजी में वो खुद पर एक्सपेरिमेंट कर डालता है। मतलब इसमें ऐसी बैक स्टोरी बता रखी है कहीं पर तो वो खुद पे एक्सपेरिमेंट कर देता है और इस चक्कर में उसका जो शरीर है वो कणों में विभाजित हो जाता है और उसको ऐसा कोई सोर्स नहीं मिलता सी थ्रू को कि वो अपने शरीर के कणों को फिर से जोड़ सके। तो Nagraj की वो बैक स्टोरी जो इसमें शेयर की गई है, ये देखिए Nagraj की बैक स्टोरी जो मैंने आपको बताया था कि जहर में मेंशन की गई थी, सॉरी Nagraj के अंत में कि भाई उसने कसम खा रखी थी। तो वो बैक स्टोरी जो है इसमें यह है कि फ्रेम के कॉर्नर ऐसे गोलाई लिए हुए थे, अदरवाइज जो वर्तमान की स्टोरी होती थी उसके कॉर्नर शार्प होते थे फ्रेम्स के। तो ये स्टोरी इसमें बता रखी है कि सी थ्रू पहली बार उसने Nagraj को रूप बदलते देखा या अपनी ICHCHHADHARI शक्ति का प्रयोग करते देखा, तो उसको समझ में आया कि ऐसी शक्ति भी है जिससे कणों में परिवर्तित हुए शरीर को फिर से जोड़ा जा सकता है। तो ये इसमें बैक स्टोरी भी काफ़ी लंबी है। देखिए अब ये जो बैक स्टोरी है वो यहाँ पेज नंबर हम्म काफ़ी बड़ी बैक स्टोरी, मतलब आधी Comics आ गई क्या इसमें। ट्वेंटी थ्री से लेकर के फोर्टी सिक्स तक वो बैक स्टोरी चलती है। फोर्टी सिक्स में से अगर ट्वेंटी थ्री निकाल दें, टू थ्री, तो लगभग ट्वेंटी थ्री पेजेस की, यानी कि चौंसठ पेज की या साठ पेज की Comics है। तो उसमें से तेईस पेज की, मतलब बीस पेज, वन थर्ड से भी ज़्यादा पार्ट वो बैक स्टोरी कवर करती है। तो वो बैक स्टोरी Anupam Sinha जी ने गढ़ी है, बहुत शानदार। पर प्रॉब्लम ये थी कि ये बैक स्टोरी अब तक हमको पता इसलिए नहीं थी क्योंकि Nagraj ने अपने आप को ऐसा आदेश दे रखा था सम्मोहित करके कि वो ये बैक स्टोरी किसी से भी शेयर ना कर सके, क्योंकि अगर ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर हुई तो आ, किसी भी तरीके से ICHCHADHARI शक्ति को खतरा पहुंच सकता है, ऐसा कुछ था। पर ये डॉक्टर करुणाकरण जो स्नैक पार्क में हमको देखने को मिले थे, और स्नैक पार्क के जस्ट बाद ये Comics आया था ICHCHADHARI. स्नैक पार्क शायद Nagraj सेट नाइन में हमको देखने को मिली थी comics with original set detailed force. तो उसमें डॉक्टर करुणाकरण एक और डॉक्टर से मिलवाते हैं, उनका मैं नाम भूल गया। डॉक्टर करुणाकरण जो स्नैक पार्क में थे एक्सपर्ट, वो बताते हैं एक और डॉक्टर का नाम, डॉक्टर कार्तिक, सॉरी। तो डॉक्टर कार्तिक हैं जो ऐसा कुछ जो मशीन ईजाद करते हैं कि Nagraj सिर्फ सोचे और वो प्रिंट होकर के आ जाए। तो इस तरीके से प्रॉब्लम सोल्यूशन निकलता है, स्टोरी हमको देखने को मिलती है। लेकिन ये जो स्टोरी इनके आपस का जो वार्तालाप हो रहा होता है वो कणों में बदला हुआ सी थ्रू सुन रहा होता है, क्योंकि जो शुरुआत में इंट्रोडक्टरी कुछ स्टोरी का पार्ट दिया हुआ है उसमें हमको प्रस्तावना दी दी गई है सी थ्रू की। तो सी थ्रू का जैसा भी होता है इसमें ये वैज्ञानिक Nagraj की हेल्प करने की कोशिश करता है कि ऐसा जो आदेश है बोले कि उसको हो सके तो हम ओवरकम कर सकें। तो बोले कि Nagraj बोले उसकी क्या ज़रूरत है, अभी तक सब कुछ ठीक है। तो वो बोलता है कि अगर ऐसा कोई विलेन है इन फ्यूचर कभी वो आता है तो Nagraj को ICHCHHADHARI शक्ति की ज़रूरत पड़ती है। तो इसी में ऐसा कुछ होता है कि वो वैज्ञानिक हेल्प तो करता है, लेकिन वो हेल्प एक्चुअली नुकसान में बदल जाती है, मतलब वहाँ पे सी थ्रू पहुँच जाता है और फिर बाद में वो, और क्योंकि वो पहले का जो बैक इवेंट का जो सी थ्रू था, जिसकी स्टोरी Nagraj ने उस साइंटिस्ट को बताई थी, वो सी थ्रू अब काफ़ी इवॉल्व हो चुका है, उसने अपनी शक्ति को समझ लिया और वो और चीज़ों का प्रयोग भी कर सकता है। तो उस समय के जो बैकग्राउंड में स्टोरी थी उसमें सोइल पार्टिकल्स यानी कि धूल के कणों से मिला करके वो कुछ अजीब गरीब प्राणी बनाया जाता था जिसे Nagraj लड़े। इस स्टोरी में अदर थिंग्स को भी आप देख सकते हैं, अलग कलर पुर्जे वगैरह मिला करके ऐसा प्राणी बनाया जाता है। और Anupam Sinha जी के Comics में डायनासोर जरूर देखने को मिलते हैं। मतलब ICHCHHADHARI के बाद मैंने महाकाल पढ़ा था Super Commando Dhruv का, उसमें भी ऐसा डायनासोर देखने को मिला था। तो ऐसा प्राणी बनता है, Nagraj उससे लड़ता है। सिंगल शॉट स्टोरी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और Nagraj को अपना ICHCHHADHARI रूप धारण करना पड़ता है, फिर <clears throat> कणों में कन्वर्ट होना पड़ता है। कर फाइनली सी थ्रू सक्सेसफुल हो जाता है और Nagraj की शक्ति खींचना शुरू करता है, अपनी बॉडी बनाना शुरू करता है। और फिर देखते हैं इसमें किस तरीके से जो है ऐसा क्या लॉजिक निकलता है कि वो Nagraj सारी प्रॉब्लम से ओवरकम कर पाता है और बाद में वो ICHCHHADHARI शक्ति का यूज़ कर पाता है नहीं कर पाता, वो इसमें है। तो बहुत ही शानदार स्टोरी बनाई गई है, सिंगल शॉट में बड़ा मज़ा आता है। और इसमें देखिए मैंने कहा था महाकाल से इसके बाद आया था, उसमें ऐसा डायनासोर फिर देखने को मिला था। हालांकि इसे एड में शो नहीं है, काफ़ी अच्छा एड है। देखिए अनुपम विनोद जी की इंकिंग है, अनुपम जी की पेंसिलिंग है, विनोद जी की इंकिंग है। और इसके next part Kenchuli, sorry next comics Kenchuli का एड भी है इसमें। और इस पूरी Comics में विट्ठल कामले जी की इंकिंग है। हालांकि मुझे पर्सनली VINOD KUMAR जी की इंकिंग खा, खासी पसंद आती है, बट क्योंकि ये मेरे द्वारा मतलब Anupam Sinha जी का <coughs> पहला Comics मैंने ये देखा था फर्स्ट टाइम। हुआ ये था कि इससे पहले ICHCHHADHARI NAGRAJ एक और आया था, PRATap MULLICK जी का जो Comics था, वो उसके बारे में सिर्फ सुना था। मेरे भैया ने मुझे थोड़ा सा, मैं फिफ्थ क्लास में था तो फिफ्थ से भी कम, मतलब फोर्थ क्लास में होऊंगा प्राइमरी, तो थोड़ा ICHCHHADHARI NAGRAJ के बारे में ऐसे उसने बताया था कि मैंने एक बुक देखी, उसमें Nagraj होता है, वो ICHCHHADHARI होता है, वो बक्से में से सांप बन के निकल जाता है, ऐसा कुछ थोड़ा थोड़ा ग्लिम्प्स दे रखे थे। हालांकि ICHCHHADHARI NAGRAJ Comics बाकायदा मैंने अपने हाथों में देखी नहीं थी। Then उसके बाद नाइनटीन नाइन्टी एट में शायद सेवन या एट में मुझे मिली थी Comics, सेवन या एट में मिली थी, मतलब इसका जस्ट नेक्स्ट डिफरेंट था वो, एक्चुअली ये ओरिजिनल एडिशन नहीं था। तो मेरे फ्रेंड से मुझे देखने को मिली थी, नरेंद्र मीणा करके फ्रेंड थे, तो उन्होंने मुझे जब दी ना तो मैंने बोला कि यार बहुत शानदार Comics. और इससे पहले मैं एक Comics लाया था फैंटम की, मतलब मैंने पहली बार Comics के क्षेत्र में हाथ आजमाया था खरीदने में। बिग बबल एक चिंगम आती थी, वो उसका पूरा सेट लेने पर शायद एक छोटी सी Comics मिली थी, बिग बबल की छोटी सी Comics थी, वो मेरी लाइफ की पहली Comics परचेज बनी थी, मतलब परचेज मतलब फ्री गिफ्ट मिला था एक तरीके से। उसको पढ़ने के बाद मैंने मन में इच्छा हुई कि यार एक Comics खरीदे लाएँ। तो एक Comics की शॉप पे मैं गया था, मेरी गली के पीछे वाली शायद गली में थी, और वहाँ से मैं एक्चुअली डायमंड Comics लेके आ गया था फैंटम की, और मुझे बिल्कुल वो पसंद नहीं आई थी उस समय, मतलब जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था आर्ट वर्क वगैरह, तो शायद वो कोई रिप्रिंट होगा या जो भी होगा। उसके बाद में जब नरेंद्र मीणा, जिसको बबलू बोलते थे, बबलू जब लेके आया ये Comics, उसने हाथ में दी, तो मैंने कहा यार ये होती है Comics, मतलब वो नाइनटीन नाइन्टी सेवन का रिप्रिंट था, मतलब थोड़ा इससे जस्ट बाद का रिप्रिंट था, तो KENCHULI का एड अंदर था और पीछे तानाशाह का एड था, तो शायद नाइनटीन नाइन्टी एट का रिप्रिंट होगा, वो एक साल बाद में देखने को मिली होगी।
तो मैंने देखी तो मैं देखता रह गया। और फिर अंदर का आर्ट जब मैंने देखा, मैंने कहा कवर है जैसा है, अंदर का आर्ट भी मैंने कहा बहुत शानदार है इसका। इसका आर्ट मतलब ऐसा है जैसे कि कवर के आर्ट में और अंदर के आर्ट में कोई कमी नहीं है मतलब। और ऐड वगैरह उसमें थोड़े ऐड अलग थे, अतीत का ऐड था उसके अंदर Super Commando Dhruv का, और पीछे शायद तानाशाह का ऐड था, अंदर KENCHULI का ऐड था, और कुछ ट्रेडिंग कार्ड वगैरह के ऐड थे विशकन्या वगैरह के। तो बहुत बहुत शानदार मुझे लगा था Comics. वो उसी दिन से अटैचमेंट हो गया था RAJ Comics से। मैंने कहा क्योंकि क्वालिटी थी ना वो बच्चों को भी समझ में आती है, तो मैं एक बच्चा ही था, पर मुझे समझ में आ गया था जो आर्ट वर्क बाहर दिया जा रहा है वैसा ही आर्ट वर्क अंदर दिया जा रहा है, और एक अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट है वो स्टोरी वगैरह। तब अटैचमेंट हुआ था इस Comics से। तब से इसको ओरिजिनल रूप में देखने की इच्छा थी, वो अभी तक पूरी नहीं हुई थी। इवन 2020 दिसंबर 2020 से मैंने फिर से Comics परचेज करना शुरू करा, तो मैंने ये इसी आशा में ICHCHHADHARI KENCHULI वगैरह सब ऑर्डर कर दी थी। आपने शायद मेरे पुराने वीडियो में देखा भी होगा, तब मैं भी मैंने इस Comics को दिखाया हो, पर वो ओरिजिनल सेट डिटेल्स नहीं थी। अब जा कर के पहली बार मुझे ये ओरिजिनल सेट डिटेल्स में देखने को मिली है, जिसमें क्या देखने को मिलता है एक्चुअली यहाँ पर आ, उस समय कौन कौन सी Comics इसके साथ पब्लिश हुई थी वो देखो इसमें लिखा होता है। और ट्रेडिंग कार्ड फ्री आया था उस समय, सोलह रुपये की थी आई थी Comics नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, सिक्सटीन रुपीज़ प्राइस था इसका। और ये देखिए इसमें जो पाठक पत्र लिखते थे, पॉइजन पोस्ट नाम से वो छपते थे। देखिए आज मैंने पढ़ा, इनको बड़ा मज़ा आया उस समय का। तो इससे पहले जो स्नैक पार्क आ चुकी थी, विषकन्या या राजनगर की तबाही वगैरह आ चुकी थी, उनके बारे में इसमें लेटर्स हैं और काफ़ी लेटर हैं, देखो दो पेज पूरे भरे हुए हैं, काफ़ी छोटा टेक्स्ट है। और इसके बाद में इसमें ग्रीन पेज भी हमको देखने को मिलता है। ICHCHHADHARI Comics का ग्रीन पेज मैंने पहली बार देखा ही, देखिए बहुत मज़ा आया इसको पढ़ने में। और नेक्स्ट इसमें ब्रांडिंग भी कर रखी है, मतलब KENCHULI के बारे में बता रखा है। और इसके बाद नाइनटीन नाइन्टी सेवन में जो प्रलय विनाश आने वाले थे उसकी भी इसमें बात बताई गई है और बहुत ईमानदारी से बताया गया है कि इसमें एटी एट पेजेस हैं। एक्चुअली नाइन्टी सिक्स पेजेस के थे प्रलय विनाश, पर अगर ऐड वगैरह हटा दें तो एटी एट पेजेस ही निकलते होंगे। तो प्रलय विनाश का भी बता रखा है कि मई में उपलब्ध हो जाएगी। और ये चीज़ इसमें देखो लिखा हुआ है, आज ही अपनी अपनी प्रतियाँ नाइनटीन नाइन्टी सेवन Comics है ये, अपने पुस्तक विक्रेता के पास सुरक्षित करा लें, बाद में ना मिलने की असुविधा से बचें। और ये लाइन अभी भी यूज़ होती है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में भी सेलर्स के द्वारा कि आउट ऑफ स्टॉक होने की असुविधा से बचे, प्री ऑर्डर करवाएं। खैर ये Nagraj पता नहीं किसने बनाया, ये अनुपम जी का बनाया हुआ तो नहीं है, पर इस Nagraj का यूज़ किया है यहाँ पर, जहाँ पर सेट डिटेल्स और Comics डिटेल दी हुई थी, ये मिरर इमेज है, मतलब इसको ऐसा यहाँ पे देखा रखा है, सॉरी not mirror image. और ये दोनों मुझे एक जैसे लगे थे, सॉरी सॉरी आर्टिस्ट एक ही होंगे, थोड़ा सा लगा, I am sorry, मुझे सेम लगा था, सेम नहीं है, कोई कॉन्टेस्ट का है। महाकाल का ऐड है इसमें, मारा गया DOGA, ये भी हमने मैं रिव्यू कर चुका हूँ इसको। भोकाल की एक है बुद्धि पासा, उसका ऐड है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा Comics निकल के आता है। अच्छा मैंने सोचा था इसकी मैं पूरे सेट का रिव्यू करूँगा, पर ये टेन मिनट से ऊपर हो चुका है, तो सिर्फ इस Comics तक ही सीमित रखेंगे इसको। इंडिविजुअल Comics का रिव्यू करना ही ठीक रहेगा, क्योंकि इस सेट में भी वैसे वो सिर्फ एक प्रिंटिंग के हिसाब से सेट बनाए हुए हैं ताकि लोगों का कलेक्शन पूरा हो सके। इसमें सीक्वेंस वगैरह कुछ भी नहीं है। बस मैं एक, एक बात और छोटी सी ऐड कर देता हूँ इसी में कि NAGRAJ SET-10 में ही राज का राज हमको एक Comics और देखने को मिलता है। पहली बार ग्लोसी में मैंने इसको देखा है। ग्लोसी मतलब जो अभी MANOJ GUPTA जी की जो क्वालिटी आ रही है, नॉट कम्प्लीटली ग्लोसी, तो वो पहली बार एक अच्छा और विद ओरिजिनल से डिटेल भी मुझे देखने को मिला है, बड़ा मज़ा आया इसको देखने में। तो ये इसमें ये विलेन जो है रिटर्न हुआ है, इसमें मज़ा आता है, मतलब फिर से उसी टाइप की आपको थोड़ा एक फ्लेवर मिलता है। सिंगल शॉट Comics है, अगेन विठल कामले जी की इंकिंग है दोनों में ही। और कवर में हालांकि यहाँ पे VINOD KUMAR जी का काम है, यहाँ पर सिर्फ Anupam Sinha जी ने बनाया। नाइनटीन एटी सेवन का है ये Comics, ये ईयर टू थाउजेंड का है। कोहराम से जस्ट पहले, पीछे ऐड आप देखिए, कोहराम का ऐड दिया हुआ है, तो थोड़ा सा गैप भी है इनमें छः साल का, सॉरी नोट नोट छः, चार साल का गैप है। और इसके बाद ICHCHHADHARI चोर में वो Comics, एक और सिंगल शॉट Comics आया था, वो टू थ्री के, टू के थ्री के आसपास आया था ICHCHHADHARI चोर, वो भी जो Comics है उसमें भी सी थ्रू रिटर्न होता। तो तीन Comics हैं Anupam Sinha जी की बनाई हुई। और इसके अलावा जो Anupam Sinha जी ने Comics नहीं बनाई, जैसे आखिरी Comics वगैरह है, अदृश्य षड्यंत्र, वहाँ पर भी देखने को मिलता है। सर्वनायक में, में भी कहीं पे हो तो मुझे अच्छे से याद नहीं है, उसको इतना फॉलो नहीं किया। पर Anupam Sinha जी की जो सोलो Comics है Nagraj की, तो तीन Comics देखने को मिलता है, ICHCHHADHARI, राज का राज और ICHCHHADHARI चोर। और राज का राज, हालांकि मैं इसका रिव्यू पहले कर चुका हूँ पेपर बैग का, आप चाहो तो पेपर बैग क्या मतलब, सॉरी पेपर बैग ही इसका कोई सी तो आया नहीं है, तो आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। इसमें अगेन रिटर्न होता है कुछ और शक्तियों के साथ में सी थ्रू, और वही कणों से अपने आप को बनाने की शक्ति, और थोड़ा कलरिंग आपको डिफरेंस दिखेगा। देखिए कवर में कम्प्लीटली फ्लैट कलरिंग है इधर, और आज का आज में थोड़े से आपको इफेक्ट विद इफेक्ट कलरिंग दिखेगी, डिफरेंस आपको नज़र आएगा यहाँ पे देखिए। और अंदर भी थोड़ा बहुत जो Nagraj स्केल बनाने का तरीका है वो थोड़ा अलग दिखेगा। ये विषमृत सम्मोहन वगैरह में थोड़ा सा अलग हो गया था, मतलब थोड़ा सा आपको वो डिफरेंस दिखेगा। काफ़ी अच्छे इफेक्ट वगैरह यूज़ किए हैं इसमें। और ये अब जो अच्छी क्वालिटी का पेपर है इसमें ज़्यादा मज़ा आ रहा है इसको देखने में। ये मैंने अभी तक मैपलिथो में देखा था, कभी भी इस तरीके के पेपर में नहीं देखा था मैंने, तो अच्छा लग रहा है ये थोड़ा इफेक्ट, अच्छी प्रिंटिंग लग रही है। बस इसमें भी सब कुछ ओरिजिनल है, ओरिजिनल डिटेल्स वगैरह सब हैं। और ये मैंने आपको बताया भी था कि अठारह रुपये का एक एकमात्र Comics विषयांक है जो Nagraj का अठारह का आया था। इससे पहले सारे Comics सोलह रुपये के आते थे, इसके बाद ही सारे Comics चौंसठ पेज के बीस रुपये के साथ में, की प्राइस के साथ में आए थे। तो इसी के साथ इस रिव्यू को मैं एंड करता हूँ, मिलते हैं किसी और वीडियो में।